अगर देश के प्धारमंत्री को लगता है कि अगर कोई आवाज ना उठे इसलिए विपक्ष की आवाज कोई खतम कर दो पूरे देश के अंदर चोतरफा हर तरह से लोकतांत्रिक आवाज के दमन की प्रक्रिया चल रही है अईसे में एक सौ बार नहीं हजार एफाई आर आप करवा लिजे कल से जंतर मंतर पे मोदी हटाओ देश बचाओ का नारा गुझेगा और ये पूरे देश में जाएगा आपको जितने एफाई आर करानी है जितने आपके मुकद्मे करने है जितनी गिरफताडरी करना है आप करवा लिजे लेकिन अब देश आपकी तानासाहि को बरदास करने को तयार नहीं है अब सारी हदें पार हो चुकी हैं अब कोई उम्मिद नहीं बची है कि आप सुधार करेंगे कुछ घटनाएं होती है लोगों को लगता है सारे एक्सिडेंटल हो गई चलो भूल चुक में हो गई आगे ठीक हो जाएंगी लेकिन अब सिलसलेवार तरीके से जिस तरह से सभी संस्थां पर कर चाव तर्फा हमला हो रहा हूंँ खत्म करने की कोसिस हो रही है는 लोगों के मन में एक दाव्सत पैदा करने की कोशिस हो कि जो बोलेगा वो जेल जाएगा